Hello friends, मैं हूँ औरेश वर आज की वाली वीडियो में हम देखने वाले है कि कैसे आप अपने ReactJS के प्रोजेक्ट को यहाँ पर फ्री में होस्ट कर सकते हैं Firebase को पर, जी हाँ दोस्तों, Firebase हमको यहाँ पर फ्री होस्टिंग की फैसलिटी प्रोइड करता है तो उसके उपर आप अपने ReactJS का प्रोजेक्ट केसे होस्ट कर सकते हैं वही आज की वाली वीडियो में हम देखने वाले हैं फ्रेंड्स चलिए तो बिना कैसी देरी काच का कम हमरा स्टाट कर लेते हैं अब सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यह रहा मेरा ReactJS का प्रोजेक्ट इसको अगर मैं locally run करना चाहूँ तो यहाँ पर लिख सकता हूँ यान start या तो फिर npm run start ठीक है आप यहाँ पर इसको locally start कर सकते हैं अब जैसे यह start होगा तो यहाँ पर local host के ओपर यह run होगा चले मैं इसका output आपको दिखा देता हूँ तो यह देखों यहाँ पर local host के ओपर यह run हो चुका है जो default हमारी यह पाती है उसका यही output होता है तो यह जो है वो मेरा project है ठीक है तो आप सोचों कि आपने इस प्रकार से पूरा ReactJS का project बना दिया है अब आपको उसको deploy करना है यानि live अपने website को उपर रखना है host करना है तो वो चीज़ आप यहाँ पर कैसा करेंगे तो इसके लिए हम यहाँ पर platform यूज़ कर रहे है hosting के लिए और वो है Firebase Firebase हमको यहाँ पर free में hosting की provide करता है service तो मैं यहाँ पर जाओंगा browser के अंदर और यह देखो simply आपको यहाँ पर open करना है Firebase का console तो simply आपको एक account बनाना परेगा account के साथ यहाँ पर login करेगा तो यहाँ पर simply यही interface आपको दिखेगा तो यहाँ पर आपको multiple project मेरे दिख रहे है तो आपका अगर नया account है तो आपको यहाँ पर कोई project नहीं दिखेगा simply add project के उपर click करके आप यहाँ पर अपना नया project add कर सकते है एकदम simple है अपने project का नाम लिखना है और एक दो step जो है उसको simply आपको follow करना है और यहाँ पर आपका एक project create हो जाएगा for example यह जो metahub नाम का account है यह project है यह project के अंदर मुझे यहाँ पर क्या चीए कि मैं यहाँ पर hosting करूँ ठीक है तो यह project मैंने open कर लिया है अब यह रखो यहाँ यह hosting का option है simply उसके उपर मैं करता हूँ click और यह देखो यहाँ पर get started आगया simply उसके पर करते है click और यहाँ पर आपको पूरे instruction मिल जाएगे friends कि आपको hosting करना है तो कैसे करना है तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पर क्या करना परेगा यह जो हमारा project है friends वो अभी यहाँ पर local host में है ठीक है और वो यहाँ पर development phase में है हमको यहाँ पर क्या चाहिए कि वो यहाँ पर production phase में जाए यानि final उसका जो build आता है हमें वो यहाँ पर सबसे पहले create करना परेगा चले तो उसके लिए आपको क्या करना है simply आपको एक script लिखनी है जैसे कि npm run फिर आपको यहाँ पर लिखना है build ठीक है और कर देना है enter तो इससे होगा क्या यह पूरा कपूरा जो project होता है उसको वो यहाँ पर development phase में से convert करके direct deploy कर देगा ठीक है जैसे कि production जो phase होता है उसके अंदर यहाँ पर convert कर देगा यहाँ पर जितनी भी library use होगी सब को यहाँ पर mix करके यह देखो यहाँ पर यह build create कर देगा अब यही build हमको last में finally काम आता है friends इसी build को हमें यहाँ पर host करना है जैसे कि यह देखोए यहाँ पर script के अंदर multiple script होती है तो हमने यहाँ पर build वाली script run की है तो simply यह bundle बना देगा और build folder के अंदर पूरी यहाँ पर file रख देगा जितनी भी file हमको चाहिए होगी यहाँ पर useful की होगी तो यहाँ पर project के अंदर जितनी भी file हमने use की होगी सारी file यहाँ पर आ जाएगी जैसे कि यह देखोए यहाँ पर हमारा build create हो चुका है और सबकी style और यहाँ पर सबकी size भी आ चुकी है ठीके तो अभी यहाँ पर इसको close कर लेते है तो यह देखोए यहाँ पर static के अंदर सारे यहाँ पर resource मिल जाएगे CSS, JavaScript, media जो भी use किया होगा अपर हम project में सारे यहाँ पर build के अंदर आ जाएगा तो यहाँ पर जो important main file है friends हो ही है यहाँ पर index.html यही एक file है जो यहाँ पर run होती है क्योंकि यह single page application होती है तो simply यहाँ पर यही file हमको open करके मिलता है इसका output और इसी के अंदर यहाँ पर run time पर changes होते है तो यह सारे data यहाँ पर आपको मिल जाएंगे तो अब next आपको क्या करना है तो next यहाँ पर आपको build बन जाने के बाद simply आपको क्या करना है यह देखो जो build हमने create किया है न वो आप simple html के मदर से भी बना सकते हो जैसे कि आपको पास simply static एक website है html, css and javascript की तो आप उसको भी यही step follow करके host कर सकते हो हमको तो simply यहाँ पर build चीए तो वो हमने यहाँ पर create कर लिया है same to same situation में अगर आपके पास यहाँ पर index.html का static project है separate तो उसके case में भी यहाँ पर आपको simply इतना करना है ठीक है तो अभी यहाँ यहाँ पर रिएक जैस का app है उसको host करना है तो वापस जहेंगे यहाँ यहाँ यह देखो तो यहाँ पर copy कर लेते है और यहाँ पर terminal के अंदर जाके simply उसको run कर लेते है जैसे कि मैंने आपर copy paste कर लिया है अब simply करेंगे enter तो यह package यहाँ पर install होना start हो जाएगा चलिए अब यहाँ पर इसको install होने देते है ओके और यह देखे यहाँ पर package देखे उसकी root directory में तो यह है हमारी project की root directory तो यह देखो यहाँ पर यह जो पूरा path है friends वो हमारे project का है तो इसी जगह पर आके यह वाला command आपको करना है run तो simply firebase space login यह चीज़ आप यहाँ पर copy paste कर सकते है या तो फिर manual भी लिख सकते है अब simply करते है enter तो यह देखो यहाँ पर simply हमारे पास permission मांग रहा है कि वो यहाँ पर हमारे data collect करें लेकिन मुझे यहाँ पर नीची है तो simply end के ओपर click किया और कर दिया enter अब यहाँ पर simply आपको अपने google account से login कर लेना है जिसकी मतलब से आपना भी यहाँ पर project create किया था तो मैं जल्ली जल्ली अपने google account के साथ यहाँ पर उसको login कर लेता हूँ और हाँ एक चीज़ यहाँ रखना कि यहाँ पर जो भी project अभी create हुआ है न वही account से आपको यहाँ पर login कर वाना है ठीक है तो मैं यहाँ जल्ली जल्ली उसी account से यहाँ पर login कर लेता हूँ और यहाँ पर यहाँ पर कुछ permission मांगेगा तो simply आपको यहाँ पर इसको कर लेना है तो यह देखें यहाँ पर finally हम successfully login हो चुके है यह वाली screen अगर आपके सामने आ चुकी है तो simply समझ लिजेगा आप successfully यहाँ पर login हो चुके हो अब आप इसको यहाँ पर close कर सकते हो चलिए अब next step क्या है कि हमको यहाँ पर यह दूसरा कमान यूज करना है और वो भी root directory में और यह कमान है firebase init जैसे कि हम जब भी project नया create करते है तब भी हम यहाँ पर init करते है तो वह इसी परकार से यहाँ पर firebase का app है तो firebase space init के उपर click करना है चलिए अब यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर cmd में जाके simply कर लेते हैं paste यहाँ पर नया account create होने जा रहा है friends sorry यहाँ पर एक नया project बनने जा रहा है firebase का और वह यहाँ पर इसी जगह पर file store करेगा तो simply आपको एक-एक step यहाँ पर ध्यान से देखना है यहाँ पर सबसे पहले आपके सामने यह पूछ रहा है कि are you ready to process तो simply यहाँ पर yes enter अब यहाँ पर बहुत सारे option आपके सामने आ चुकी है friends तो यहाँ पर आपको क्या करना है ध्यान से देखना है हर एक option को जैसे कि हमको यहाँ पर चीए hosting ठीक है hosting के अंदर यहाँ पर हम manually host करने वाले है manually deploy करने वाले है तो हम यहाँ पर use करेंगे यह वाला option ठीक है यह नीचे वाला option भी है कि जिसके अंदर यहाँ पर github के अंदर यहाँ पर जैसे ही आप push करोगे और जैसे ही यहाँ पर upload करोगे तो वो automatically reflect होगा आपकी website के उपर यानि आपको बार-बार manually यहाँ पर build बना के upload नहीं करना परता है इसके अंदर simply github का account यहाँ पर लिख करने का होता है तो simply अगर यहाँ पर github का link कर देते है account तो simply यह automatically जैसे push होगा तो automatically यहाँ पर live reflect उसका यहाँ पर आपको दिख जाएगा लेकिन अभी मैं यहाँ पर manually करने वाला हूँ तो simply मैं यहाँ पर यह option select कर रहा हूँ अब यहाँ पर एक चीज़ द्यानते देखना यहाँ पर direct enter मत click कर देना ठीक है आपको simply click करना है space bar जैसे space bar click करो गए तो यहाँ पर यह start आ गया है यहाँ यह चीज़ हमने यहाँ पर select कर ली है अब simply आपको करना है enter अब next तो यह पूछ रहा है कि कि आपके पास already project है कि नया बनाना है तो हमारे पास already है तो हम यहाँ पर use and existing project के ओपर करेंगे click अब यहाँ पर multiple project हमारे आ चुके है तो हमारा जो project था उसका नाम क्या था हमारे project का नाम था यहाँ पर एक meet इसको close कर लेते है यह देखो यहाँ पर नाम था हमारा metahub तो simply हमको यहाँ पर metahub लिखना है तो metahub कहा है यह रहा ठीक है तो इसको simply मैंने click किया और यहाँ पर select होते ही enter कलना है तो next यहाँ पर यह पूछ रहा है कि आपकी public directory कौन सी है ठीक है तो यहाँ पर ध्यान से दिखेगा friends public directory यानि आपका जो project है उसका जो भी build बना है वो यहाँ पर कहा है वो यह पूछ रहा है क्योंकि index.html की file जो हाँ पर होती है वही आपकी public directory कहलाती है तो यहाँ पर confuse मत होना कि यह public name का folder है यह इसका path पूछ रहा है नहीं हमको यहाँ पर build वाला लखना है ठीक है क्योंकि वही यहाँ पर final है न क्योंकि यहाँ पर index की file है लेकिन यहाँ पर सारे build नहीं है जो build create वह यहाँ पर build के folder के अंदर है तो public folder से यहाँ पर confuse मत हो जेगा simply आपको use करना है build folder तो यहाँ पर लिख दीजेगा build ओके अब simply यहाँ पर करना है enter अब next यहाँ पर पूछ रहा है कि क्या यह single page application है तो simply यहाँ पर index.html की file यह use करेगा तो हाँ यहाँ यहाँ पर single page application है तो अगर आपको करना है तो आप उसे यहाँ पर use कर सकते है friends अभी यहाँ पर मैं no कर देता हूं अब यहाँ पर यह override के लिए पूछ रहा है तो मैं यहाँ पर simply no कर देता हूं ओके और यहाँ पर हमारा project successfully create हो चुका है जैसे कि firebase.json की file यहाँ पर create हो चुकी है जिसके अंदर सारे information जो हमने आपको सिलेक की है वो यहाँ पर fill हो चुकी है automatically ओके चले अब यहाँ पर next क्या करना है हमको यहाँ पर जो भी file create हो यह यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आपको क्या करना है अब यहाँ पर हमारा successfully create हो चुका है अब जाएंगे next अब next के अंदर simply आपको firebase space deploy यही command की मदद से आपको इसको deploy करना है चले तो वापस यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर करेंगे paste और simply करेंगे enter तो इसे होगा कि यहाँ पर जो भी build का folder है वो यहाँ पर directly live deploy होने जा रहा है friends तो यहाँ पर थोरा सा time लगेगा चले यहाँ पर थोरा सा wait कर लेते हैं यह करेंगे देखो यहाँ पर deploy होना start हो चुका है ओके फ्रेंटो यह लेते यह पर फाइनेली हमारा successfully project डि प्रेंटो हो चुका है और यहाँ पर hosting का URL भी आ चुका है, तो Simply सको करता हूँ copy, और browser में जाके Simply करते है करते हैं enter okay friends और यह देखो यहां पर हमारा project successfully live हो चुका है our friends तो यह देखो यहां पर project successfully live हो चुका है यहां पर इसका domain यहां पर https के साथ आता है जो आपको यहां पर firebase code provide करता है ठीक है तो आप इसको यहां successfully free में use कर सकते हो friends यह देखो यह हमारा localhost वाला है और यहां पर यह लाइव वाला है ठीक है तो simply आप इसको यहां पर use कर सकते है अब यहां पर सोचो कि आपको यहां पर future में कोई changes आते है ठीक है जैसे कि project में आपको कुछ changes करने है for example में यहां पर localhost वापस ओपन करता हूं npm run start जैसे की future में हमको यहां पर edit करना है इसको यहां पर थोरे से changes करते है चल यहां पर वापस जाएंगे और यहां पर जो main पर इसके आउटपूट हमारे सामने आ चुका है फ्रेंट्स लोकल होस्ट के उपर जो भी चेंजिस किये हैं वो यहाँ पर दिख रहे हैं ठीक है यह देखो यहाँ पर क्या लिखा है क्यों क्योंकि यहाँ पर लाइव हमने जो लास्ट टाइम डिप्लोई किया था वही यहाँ पर हमको दिख रहा है तो यहाँ पर जो भी चेंजिस हुए है उसको भी यहाँ पर लाइव वापस हमको यहाँ पर डिप्लोई करना परेगा तो वही सेम तो सेम प्रोसेस यहाँ पर अगर github के साथ जाओगे तो वो automatically push करने पर वो deploy कर लेता है, तो वो भी एक option अच्छा है, चलिए अब वापस यहाँ पर इसका build बना देते है, और यह देखें, यहाँ पर successfully create हो चुका है, अब वापस इसको deploy करना परेगा, चलिए तो यहाँ पर जाएंगे, और वही common वापस लिखेंगे, जैसे कि firebase deploy, simply इसको यहाँ पर copy करता हूँ, और यहाँ पर करता हूँ, paste, और simply करते है enter, तो वही same to same process यहाँ पर repeat हुए है friends, तो यहाँ पर अभी जो latest build होगा, वह यहाँ पर deploy हो रहा है, और वही चीज़ यहाँ पर live domain को पर changes मिल जाएंगे आपको, चलिए अब यहाँ पर इसको deploy होने देते हैं, और यह देखें, यहाँ पर successfully deploy हो चुका है, और domain भी वही है, तो simply यहाँ पर जाएंगे, यह देखें, य यह वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे नीचे comment section में जरूर बताएगा, और हाँ इसको अपने दुस्तों के साथ share करना मत पूलेगा, तो फिर मिलते हैं next video में, thank you for watching.